धान की फसल अपनी परिपक्व अवस्था की ओर अग्रसर हो रही है। किसान अपनी धान की फसल की निरंतर कटाई कर रहा है और किसान अपनी अगली फसल गेहूँ की तैयारी में जुट चुका है और वह निरंतर अपने बीज प्राप्ति सबसे महत्वपूर्ण तथ्य रहता है। गेहूँ की बिजाई में उसने डीएपी भी लेना है और उस खेत की तैयारी करनी है। इसी के साथ साथ उसने जो बीज प्राप्त करना है, चुनाव किन किन किस्मों का चुनाव करना है, यह भी बहुत महत्वपूर्ण है। किस्मों का चुनाव तो आ, कर लेता है किसान, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि आप बीज प्राप्ति का साधन आपके पास कौन सा है। इसी के ऊपर चर्चा करने के लिए मैं गुरबाज सिंह डबरी, डिस्ट्रिक्ट करनाल, हरियाणा से आप सभी से यूट्यूब चैनल गुरु कृपा सीड्स के इस यूट्यूब चैनल पर मैं लाइव हूँ। दोस्तों, मैं आ, जिन किसान भाइयों ने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरा आप सभी से अनुरोध है कि आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं एक प्रगतिशील किसान एवं सफल बीज उत्पादक हूँ और आप सभी से अपने अनुभव एवं किस कृषि प्रतियोगिताएँ और कृषि वैज्ञानिकों के द्वारा प्राप्त किए गए ज्ञान को आपसे साझा करने का मैं प्रयास करता रहूँगा। इसी चेष्टा को लेकर मैं आप सभी से अनुरोध कर रहा हूं कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, गेहूं का जो बीज है वो आपने कहां से प्राप्त करना है, मेरा आप सभी से अनुरोध है गेहूं का बीज प्राप्त करने के लिए आप सभी सिर्फ सरकारी संस्थान या प्रमाणिक संस्थान से ही बीज खरीदें, किसी प्राइवेट सीड प्रोड्यूसर से बीज न खरीदें, उसकी गुणवत्ता का स्तर काफ़ी नीचा होता है। फिर मैं इस बात पर दोहरा रहा हूँ कि आप कोशिश करें कि आप राजकीय कृषि विश्वविद्यालयों के द्वारा, आ, हमारे इंडियन काउंसिल एग्रीकल्चर रिसर्च के इंस्टीट्यूट हैं, इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान है, भारतीय गेहूं एवं जौ अनुसंधान संस्थान है, हमारे देश की राजकीय खेतीबाड़ी विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटीज़ है, आप वहां से बीज प्राप्त कर सकते हैं। आपको वहां पर जो बीज उपलब्ध होगा वो काफ़ी जायज़ रेट पर उपलब्ध होगा। और दूसरा सबसे महत्वपूर्ण जो तथ्य है कि उसमें गुणवत्ता का स्तर बहुत बड़ा होता है। वो जो जितना भी बीज होता है वो जहाँ तो फाउंडेशन या ब्रीडर सीड से तैयार किया जाता है और जिसमें अनुवांशिक गुणों की मात्रा बहुत अधिक होती है। और जब किसान अनुवांशिक रूप से भरपूर बीजों को अपने खेत में डालता है, बिजाई करता है, तो उसका उत्पादन स्तर काफ़ी आगे चला जाता है एज़ कंपेयर टू दूसरे बीज लेने की बजाय जो आपसे बाज़ार से ख़रीदते हैं, किसी साइवेट प्राइवेट सीड प्रोड्यूसर के ख़रीदते हैं। ध्यान रखें, बीज खरीदते समय आप तीन बातों को नोट कर सकते हैं। आपका जो बीज है वो तीन स्तर का होता है। सबसे पहले आपका जो बीज आता है वो ब्रीडर बीज होता है, जहाँ से बीज की नींव रखी जाती है।
उसके बाद आपको एक फाउंडेशन बीज प्राप्त होता है अगले साल के लिए। उस फाउंडेशन सीड से आपको फिर सर्टिफाइड सीड होता है जो आपको किसानों तक पहुंचाया जाता है। और जब आप आईआरआई से प्रोड्यूस सीड प्रोड्यूसर लेते सीड लेते हैं तो उसके ऊपर आईआरआई सीड देता है। वो वो जो बीज होता है वो लगभग ब्रीडर और फाउंडेशन की तरह होता है। उसमें अनुवांशिक गुणों की मात्रा अधिक होती है और उत्पादन देने की क्षमता अधिक होती है। इसलिए किसान भाइयों से अनुरोध करते हैं कि वो सिर्फ राजकीय कृषि अनुसंधान संस्थान से या केंद्र सरकार के कृषि अनुसंधान संस्थान से ही बीज प्राप्त करें। और इसी के साथ आप कृषि विज्ञान केंद्र कुछ हमारे देश में हैं, वहाँ से आप बीज प्राप्त कर सकते हैं। आपका किसान भाइयों का प्रयास रहना चाहिए कि आप सिर्फ सरकारी संस्थान से बीज प्राप्त करें, जहाँ जहाँ कोई आपका सफल किसान आ, किसान है जो बीज का उत्पादन कर रहा है, जो ब्रीडर बीज ले रहा है, आप वहाँ से भी बीज प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, हम भी बीज उत्पादन के क्षेत्र में हैं और हमारे पास भी कुछ नई किस्में अगले साल से हम आपको देंगे। हाल ही में हमारे पास आई आर आई इंदौर की 1620, आई आर आई इंदौर की ही एच आई सोलह सौ बीस, सोलह सौ एच आई सोलह सौ अट्ठाईस, दो किस्में हैं, उनका बीज हमने उत्पादन किया हुआ है। जो किसान लेना चाहता है आप हमसे भी संपर्क कर सकते हैं और अगले साल हम आपको आठ नई किस्मों का गेहूं का उत्पादन करके देंगे, जो बहुत उम्दा किस्में हैं, जो आपको अधिक उत्पादन दे सकती हैं, तीस क्विंटल तक का उत्पादन देने में क्षमता रखती हैं, जिससे किसानों की आर्थिक स्थिति मजबूत होगी और उनका, उनको आर्थिक लाभ प्राप्त होगा। इसी के साथ वार्ता को विराम देता हूँ। जय जवान, जय किसान।